Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं हिंदी साहित्य से संबंधित कुछ प्रश्न उत्तर लेके आई हूँ जो कि परीक्षा में बार बार पूछे जाते हैं। तो हमारा पहला प्रश्न है, हिंदी का प्रतिनिधि गजलकार किसे माना जाता है? उत्तर है दुष्यंत कुमार जी को। शबरी नामक कृति की रचयिता कौन है? उत्तर जगदीश गुप्त। विश्वास बढ़ता ही गया कविता किसने लिखी है? तो ये लिखी है शिव मंगल सुमन जी ने। बादलों को घिरते देखा है कविता के रचयिता कौन है? उत्तर नागार्जुन जी। चिंतामणि किसके निबंधों का संकलन है? तो ये है रामचंद्र शुक्ल जी का। आंगन का पंछी और बंजारा मन निबंध संग्रह के लेखक का नाम बताइए। उत्तर विद्यानिवास मिश्र। उसने कहा था कहानी के लेखक कौन थे? उत्तर चंद्रधर शर्मा गुलेरी। अगला प्रश्न, रसवंती के रचनाकार का नाम लिखिए। तो उनका नाम है रामधारी सिंह दिनकर। मधुशाला के रचनाकार का नाम क्या है? तो उनका नाम है हरिवंश राय बच्चन। प्रकृति का सुकुमार कवि किसे कहा जाता है? तो वो कहा जाता है सुमित्रा नंदन पंत जी को। अंधेरे में कविता के रचनाकार कौन हैं? तो वो हैं मुक्ति बोध। आंगन के पार द्वार काव्य संग्रह के रचनाकार कौन हैं? उत्तर अघे। संसद से सड़क तक काव्य संग्रह को किसने लिखा है? उत्तर धूमिल जी ने। चांद का मुंह टेढ़ा काव्य संग्रह के कवि कौन हैं? उत्तर गजानन माधव मुक्तिबोध। अगला प्रश्न, साकेत के रचनाकार का नाम क्या है? तो उनका नाम है मैथिली शरण गुप्त। पुष्प की अभिलाषा कविता का कवि कौन है? वो है माखनलाल चतुर्वेदी। छायावाद को स्थूल के प्रति सूक्ष्म विद्रोह किस आलोचक ने कहा है? तो वो कहा है डॉक्टर नगेंद्र जी ने। कामायनी में किस दर्शन की अभिव्यक्ति हुई? तो हुई शैव दर्शन की। सरोज स्मृति नामक रचना किस कवि की है? तो वो है निराला जी की। सरस्वती पत्रिका ने निराला की किस रचना को अस्वीकृत कर दिया था? तो वो कर दिया था जूही की कली को। आधुनिक काल की मीरा किसे कहा जाता है? तो वो कहा जाता है महादेवी वर्मा जी को। अगला प्रश्न, पुरुष प्रधान सामंती परंपरा को किस मध्ययुगीन कवित्री ने चुनौती दी थी? तो वो दी थी मीरा जी ने। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने उत्तर मध्यकाल को कौन सा नाम दिया? तो वो दिया रीतिकाल। रीतिकाल को काव्य दृष्टि से कितने भागों में बांटा है? तो वो बांटा है तीन भागों में। रीति सिद्धि काव्य धारा के प्रमुख कवि कौन हैं?
तो उत्तर है बिहारी जी। रीतिकाल के किस कवि ने वीर रस में प्रधान रचनाएँ की हैं? तो वो की हैं भूषण जी ने। घनानंद किस काव्य धारा के कवि थे? उत्तर रीतिमुक्त। आधुनिक काल में लिखा गया खड़ी बोली का प्रथम महाकाव्य कौन सा है? तो वो है प्रिय प्रवास। अगला प्रश्न, हिंदी साहित्य के किस काल को हिंदी साहित्य का स्वर्ण युग कहा जाता है? तो वो कहा जाता है भक्ति काल को। चंदयन के रचनाकार का नाम क्या है? तो उनका नाम है मुल्ला दाऊद। दादू भक्ति काल की किस धारा के कवि हैं? तो वो है निर्गुण भक्ति धारा की। कविता बलि के रचयिता कौन हैं? तो वो हैं तुलसीदास जी। भमर गीत के रचनाकार का क्या नाम है? उत्तर सूरदास। तुलसीदास ने किस महाकाव्य की रचना की? उत्तर रामचरितमानस की। शुद्धाद्वैतवाद का संबंध हिंदी साहित्य की किस धारा से है? तो है कृष्ण भक्ति शाखा से। राम भक्ति काव्य पर किस दर्शन का प्रभाव पड़ा? तो उन पर पड़ा विशिष्टाद्वैतवाद का। अगला प्रश्न, हिंदी साहित्य के आरंभिक युग को आदिकाल के नाम से किसने अभिहित किया? तो किया हजारी प्रसाद द्विवेदी ने। हिंदी का प्रथम कवि किसे माना जाता है? तो माना जाता है सरहपाद को। बिसल देव रासो के रचयिता कौन है? तो वो है नरपति नाल्हा। पौमचर्यो किसकी रचना है? उत्तर स्वयंभू की। आदिकाल में खड़ी बोली को काव्य भाषा बनाने वाले प्रथम कवि का नाम क्या है? तो वो है अमीर खुसरो। किस कवि को मैथिल कोकिल कहा जाता है? उत्तर विद्यापति। सरहपाद की सर्वाधिक प्रसिद्ध रचनाएँ कौन सी हैं? उत्तर दोहा कोस। अगला प्रश्न, हिंदी साहित्य का पहला इतिहास किस भाषा में लिखा गया? उत्तर फ्रेंच भाषा में। काल विभाजन का सर्वप्रथम प्रयास किया था तो वो किया था जॉर्ज ग्रियर्सन ने। आदिकाल में खड़ी बोली को काव्य की भाषा बनाने वाले प्रथम कवि थे अमीर खुसरो। आदिकाल को अपभ्रंश काल किसने कहा? उत्तर धीरेन्द्र वर्मा जी ने। रामचंद्र शुक्ल ने हिंदी साहित्य का आरंभ माना है तो कहाँ से माना है? दसवीं शताब्दी से। स्वयंभू कृत पौमचर्य में किस कथा का वर्णन है? तो वो है रामायण का। अपभ्रंश का भवभूति किसे माना जाता है? तो वो माना जाता है पुष्पदंत को। अगला प्रश्न, सिद्धि कवियों द्वारा प्रयुक्त भाषा को संध्या भाषा नाम किसके द्वारा दिया गया? तो वो दिया गया था अदिव्रज तथा मुनिदत्त द्वारा। विद्यापति मूलतः किस भाषा के कवि थे? उत्तर मैथिली भाषा के। विद्यापति मूलतः किस प्रकार के कवि हैं? तो वो हैं श्रृंगारिक कवि। देसिल बहना सब जन मिठा, ते तेसन जप्यो अवटा, पंक्ति किसकी है? तो ये पंक्ति है विद्यापति की। विद्यापति की लोक प्रसिद्ध प्रसिद्धि का सर्वप्रमुख आधार ग्रंथ है पद्मावली। अमीर खुसरो का असली नाम क्या था? तो उनका नाम था अब्दुल हसन। पृथ्वीराज रासो महाकाव्य की किस श्रेणी में आता है? तो वो आता है विकासशील महाकाव्य। पृथ्वीराज रासो के सर्गों को कहा जाता है तो क्या कहा जाता है? उत्तर है स्मेय। कौन सा ग्रंथ पृथ्वीराज रासो का ही अंश माना जाता है? तो वो माना जाता है परमाल रासो को। भरत बाहुबली रस ग्रंथ के रचनाकार कौन है? उत्तर शालिभद्र सूरी। पृथ्वीराज रासो में कितने सर्ग हैं? तो उसमें है सिक्सटी नाइन। परमाल रासो का प्रधान रस क्या है? तो उत्तर वीर रस। खुमान रासो की भाषा क्या है? उत्तर राजस्थानी। हमीर रासो की रचयिता कौन है? उत्तर सारंगधर। अगला प्रश्न, भक्ति का आंदोलन कहाँ से आरंभ हुआ? तो भक्ति का जो आंदोलन था वो दक्षिण से आरंभ हुआ था। रामानुज ने किस संप्रदाय की स्थापना की थी? रामानुज ने विशिष्टाद्वैतवाद संप्रदाय की स्थापना की थी। सनक संप्रदाय किसे कहा जाता है? सनक संप्रदाय जो है वो द्वैताद्वैतवाद को कहा जाता है। कबीर के गुरु का नाम क्या है? तो कबीर के गुरु का नाम है रामानंद। संत पुंडलिक ने किस संप्रदाय की नींव डाली? तो संत पुंडलिक जो थे उन्होंने वारकरी संप्रदाय की नींव डाली थी। अगला प्रश्न जो है, निराला की साहित्य साधना किसकी कृति है? तो ये थी रामविलास शर्मा की। बिल्ली सुर बकरिया किसका संस्मरणात्मक रेखा चित्र है? तो वो है निराला जी का। हिंदी की पहली आत्मकथा लेखक कौन है? उत्तर बनारसी दास जैन। घुमक्कड़ शास्त्र के लेखक का नाम क्या है? तो उनका नाम है अगे ए, अगे नहीं, राहुल सांकृत्यायन।
पंच परमेश्वर के लेखक कौन हैं? तो उत्तर प्रेमचंद। कबीर दास की भाषा को पंचमेल खिचड़ी किसने कहा? तो ये कहा था श्याम सुंदर दास जी ने। सत्यवती कथा के रचनाकार कौन है? उत्तर ईश्वर दास। सत्यवती कथा को सूफी काव्यधारा की प्रथम रचना किसने माना था? उत्तर हजारी प्रसाद द्विवेदी ने। नाटक को पंचम वेद किसने कहा? तो ये कहा था भरत मुनि ने। हिंदी रंगमंच के जन्मदाता कौन है? उत्तर भारतेंदु हरिश्चंद्र। भारत में सबसे पहला पाश्चात्य रंगमंच कहाँ स्थापित हुआ? तो ये हुआ था बंगाल में। अंगूर की बेटी नामक सामाजिक नाटक के लेखक कौन है? तो उत्तर गो, गोविंद बल्लभ पंत। सूरदास के जीवन पर आधारित उपन्यास का नाम क्या है? तो उनके उस उपन्यास का नाम है खंजन नयन। रुकेगी नहीं राधिका की लेखिका कौन है? तो उनका नाम है उषा प्रियवंदा। चाक के रचनाकार का नाम क्या है? तो उनका नाम है मैत्री पुष्पा। अगला प्रश्न, आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी ने किसे हिंदी का पहला उपन्यास माना है? तो उन्होंने माना है पूर्ण, किसने माना है? पूर्ण प्रकाश ने और चंद्रप्रभा ने। इलाचंद जोशी द्वारा रचित जहाज का पंछी किस कोटि का उपन्यास है? तो ये एक आत्मकथात्मक है। किस उपन्यासकार को सर वाल्टर स्कॉट की उपाधि मिली? तो ये मिली थी वृंदावन लाल वर्मा जी को। कब तक पुकारूं के लेखक कौन हैं? उत्तर रांगेय राघव। कौन उपन्यासकार पहले नवाब राय के नाम से उर्दू में रचनाएं लिखता था? तो वो हैं प्रेमचंद जी। मित्रू मरजानी उपन्यास की लेखिका कौन है? उत्तर कृष्णा सोबती। तीसरी कसम कहानी किसकी है? तो ये है फणीश्वर रेणु जी की। किस भाषा में उपन्यास को कादम्बरी कहते हैं? उत्तर मराठी भाषा में। हिंदी भाषा का जन्म कौन सा युग रहा है? उत्तर भारतेंदु युग। रचना काल की दृष्टि से हिंदी का सर्वप्रथम उपन्यास कौन है? उत्तर भाग्यवती। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने हिंदी को मौलिक उपन्यास किसे माना है? परीक्षा गुरु को। उदय भानु चरित्र किस कृति का दूसरा नाम है? उत्तर रानी केतकी की कहानी। और लिखा किसने है? ईशा अल्लाह खान ने। जासूसी उपन्यासों की नींव किस उपन्यासकार ने डाली? गोपाल राम गहमरी ने। राम रहीम नामक सामाजिक उपन्यास के लेखक कौन हैं? तो उनका नाम है राधिका रमन प्रसाद सिंह। अगला प्रश्न, पहाड़ पर लालटेन, घर का रास्ता, हम जो देखते हैं, आवाज़ भी एक जगह है और नए युग में शत्रु किसके काव्य संग्रह हैं? तो ये सभी जो काव्य संग्रह हैं वो मंगलेश डबराल जी के हैं। साए में धूप के रचनाकार कौन हैं? तो उत्तर दुष्यंत कुमार। भारतेंदु हरिश्चंद्र के नाटक का शीर्षक है अंधेरी नगरी। पगडंडियों का जमाना किसका व्यंग्य व्यंग संग्रह है? तो ये हरिशंकर परसाई जी का। बंग महिला की कहानी का क्या नाम है? दुलाई बाली। समांतर कहानी के प्रवर्तक कौन हैं? उत्तर कमलेश्वर। आठवां सर्ग नाटक के रचयिता कौन है? सुरेंद्र वर्मा। बकरी नाटक के नाटककार का नाम क्या है? तो उनका नाम है सर्वे दयाल सक्सेना। रामचंद्रिका के रचयिता का नाम क्या है? उत्तर केशवदास। पद्माकर रीतिकाल की किस काव्यधारा के कवि हैं? रीतिवत। साकेत की रचना किसने की है? उत्तर मैथिली शरण गुप्त जी ने। भारत में प्रगतिशील लेखक संघ की स्थापना कब हुई थी? 1936 में। प्रगतिवाद किस दर्शन से प्रभावित है? उत्तर मार्क्सवाद से। प्रयोगवादी काव्यधारा का प्रारंभ किस पुस्तक के प्रकाशन से माना जाता है? उत्तर तार सप्तक से। अंधा युग किसकी रचना है? उत्तर धर्मवीर भारती जी की। अगला प्रश्न, परमाल रासो के कवि का क्या नाम है? उत्तर जगनिक। हिंदी साहित्य के आदि काल को सिद्ध सामंत काल किसने कहा? उत्तर राहुल सांकृत्यायन ने। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने हिंदी का प्रथम महाकाव्य किसे माना है? उत्तर पृथ्वीराज रासो को। हिंदी साहित्य का दूसरा इतिहास किसने लिखा? उत्तर बच्चन सिंह ने। बीजक के रचयिता का क्या नाम है? उत्तर कबीरदास। संतन को कहाँ सिकरी सो काज किसकी पंक्ति है? उत्तर कुंभन दास जी की। तानक किस काव्यधारा के कवि हैं? तानक जो थे वो संत काव्यधारा के कवि थे। अगला प्रश्न जो इस प्रकार है, मानसरोवर किसकी कहानियों का संग्रह है? मानसरोवर जो है वो प्रेमचंद की कहानियों का संग्रह है। स्मृति की रेखाएँ नामक संग्रह किसने लिखा है? महादेवी वर्मा जी ने। अंधेरी नगरी नाटक के लेखक का नाम क्या है? तो उनका नाम है भारतेंदु हरिश्चंद्र। एक और द्रोणाचार्य नाटक के नाम के लेखक का क्या नाम है? तो उनका नाम है शंकर शेष। जल टूटता हुआ उपन्यास किसने लिखा है? तो ये लिखा है रामदास मिश्र ने। बेतवा बहती रही उपन्यास की लेखिका कौन है? उत्तर मैत्री पुष्पा।
दूसरी परंपरा की खोज किसकी रचना है? तो दूसरी परंपरा की खोज जो है वो डॉक्टर नामवर सिंह की रचना है। मानुस प्रेम भयु बैकुंठी किस कवि की पंक्ति है? उत्तर जयसी जी की। भमर गीत के रचयिता कौन है? उत्तर सूरदास। सैयद इब्राहिम ने कृष्ण भक्ति के प्रभाववश अपना नाम रख लिया। तो क्या नाम रखा? रसखान। पुष्टि मार्ग का जहाज़ किस कवि को कहा गया है? उत्तर सूरदास जी को। और कहा किसने था? वल्लभाचार्य ने। अकबर के दरबार के किस सदस्य ने दोहावली की रचना की है? उत्तर रहीम। विश्वनाथ मिश्र ने रीतिकाल को क्या नाम दिया? तो उन्होंने दिया था श्रृंगार काल। रीति मुक्त काव्य धारा के प्रमुख कवि इनमें से कौन है? तो कौन है? घनानंद। Thank you.